Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो हमारी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है B.ED के सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आज हम कुछ ऐसा डिस्कस करने वाले हैं जो आपको एग्ज़ाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। फाइन। सो हमारा आज की वीडियो का टॉपिक है फ्रेंड्स कि B.ED में आप notes कैसे बनाएं, ठीक है। तो इस पर हम डिटेल में जो है बात करेंगे और कैसे बनाएं, क्यों बनाएं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं इसी वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे पहले SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही में क्लिक कर दे bell icon पर to get notifications of my latest uploads. So friends, सबसे पहला सवाल तो ये होता है कि क्या हमें notes बनाने चाहिए B.ED के लिए? notes बनाने की ज़रूरत क्या है? देखिए, B.ED की जो स्टडी है वो बिल्कुल डिफरेंट है जो आप ग्रेजुएशन करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, ठीक है। आपके जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप पढ़ते हैं और जो B.ED में आपको सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं उनकी स्टडी जो है बिल्कुल डिफरेंट है। तो अगर आप एग्ज़ाम तक जाते जाते ऐसे कंफ्यूज टाइप भी हो जाते हैं बच्चे कुछ कि इसको किस तरह से याद रखें, तो याद रखने का पूरा परफेक्ट वे है कि आप उसके लिए जो है notes अपनी हैंड राइटिंग में प्रिपेयर कर लें। फाइन। तो देखिए, notes बनाने हैं, सबसे पहला बात तो ये है कि स्टडी इसकी डिफरेंट होती है तो आपको उस चीज़ को समझने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो notes बनाने इसलिए ज़रूरी हैं। सेकेंडली, जब बिल्कुल एग्ज़ाम्स आने वाले होते हैं तो ऐसे तो नहीं है कि आप कंप्लीट बुक उससे पहले रीड करने लग जाएंगे, पूरा हौच पौच हो जाएगा, कंफ्यूज हो जाएंगे और एग्ज़ाम टाइम में बिल्कुल पजल हो जाएंगे आप। तो आपके notes हैं जो आपकी पूरी हेल्प करेंगे उस टाइम पर, ताकि आपके जो मेन पॉइंट्स हैं ना आप वो रिवाइज़ करके जा सकें एग्ज़ाम टाइम में। फाइन। तो चलिए अब देखते हैं कि notes किस तरह से बनाने चाहिए आपको। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात की जो आप notes बनाएं वो आपकी नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग में हो। ऐसे नहीं है कि आपकी हैंड राइटिंग आप 10 दिन के बाद पढ़ रहे हैं तो आपको ही समझ में नहीं आ रहा कि क्या लिखा है, किस तरह से आपने उसको मैचअप किया हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग में notes बनाने हैं। तो सेकेंड थिंग क्या है कि आपको B.ED में जो है ना पॉइंट्स लिखने, लिखने होते हैं पेपर में और पॉइंट्स में ही आपको इसके notes बनाने हैं। पैराग्राफ राइटिंग नहीं करने लग जाना अपनी नोटबुक में, ठीक है। तो पॉइंट्स में आपको लिखना है एक एक चीज़, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम लेके चलते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का जो सब्जेक्ट है आपको पता है ना, तो उसमें एक क्वेश्चन मैं डिस्कस करती हूँ, like discuss the characteristics and principles of teaching. तो अगर ये आपको क्वेश्चन आता है, ठीक है, अगर आप इसके रिगार्डिंग सपोज आप notes बना रहे हैं तो आप सबसे पहले क्या लिखेंगे notes में, पॉइंट्स में लिखना है, ये चीज़ ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लिखेंगे टीचिंग का जो कंसेप्ट है, उसकी जो इंट्रोडक्शन है, सबसे पहले आप वो देंगे। फिर नेक्स्ट पॉइंट में आप लिखेंगे डेफिनेशंस गिवन बाय राइटर्स, दो तीन डेफिनेशंस ये आपको लिखनी है। बिल्कुल एंड मोमेंट पर आप वही डेफिनेशंस लर्न करके जाइए और पेपर में भी बिल्कुल वैसे ही आपको लिखना है। फाइन।
देन आप लिखेंगे उसके कैरेक्टरिस्टिक्स। कैरेक्टरिस्टिक्स में भी सिर्फ आपको पॉइंट्स लिखने हैं, ऐसे नहीं कि उसकी एक्सप्लेनेशन। अब देखिए B.Ed लेवल पे आप अगर पॉइंट का नेम ही रीड कर लेना तो उसके अंदर क्या लिखना है वो मटेरियल आप खुद से बना सकते हैं बहुत ईजिली। टू थ्री लाइंस आप खुद से उस पॉइंट के रिलेटेड बना सकते हैं। फिर उसके बाद आपको लिखने हैं प्रिंसिपल्स। प्रिंसिपल्स के भी आपको पॉइंट्स लिखने हैं और जो मटेरियल है वो आप ऑन द स्पॉट अपना मटेरियल को उसके अंदर लिख सकते हैं पॉइंट्स के अंदर। फाइन। तो इसके बाद फाइनली एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आपने बिल्कुल मिस नहीं करना है, वो है कंक्लूजन। तो अगर आप B.Ed में, अ, जैसे पेपर में भी आंसर अपना लिखेंगे ना तो उसको किस तरह से लिखना है वो भी मैं एक वीडियो में बता चुकी हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वो भी देखिए। तो वहाँ पर भी आपको क्या है, कंक्लूजन बिल्कुल आंसर के एंड में लिखना ज़रूरी है कि आप उस चीज़ के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकालते हो, क्या निचोड़ है उस चीज़ का, ठीक है, क्या आप कंक्लूड करते हो उस आंसर को रिलेटेड, उस आंसर के रिलेटेड। फाइन। तो एंड में आपको एक कंक्लूजन ज़रूर लिखना है, ठीक है। तो यही आपके notes में जो होना चाहिए हर टॉपिक के लिए। फाइन। एक चीज़ और देखिए, notes बनाते समय आप डायग्राम्स का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि B.Ed के एग्ज़ाम में डायग्राम्स या जो फ्लो चार्ट्स होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और किस तरह से आप अपने पेपर को रिप्रेजेंट करते हैं, अपने आंसर को रिप्रेजेंट करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत मैटर करता है। अगर आप अच्छे मार्क्स लेना चाहते हैं तो आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे teaching is a bipolar process, इसको आप notes की फॉर्म में शो कर सकते हैं। Education process is a tripolar process, तो इसको आप एक ट्रायंगल बनाकर शो कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा कि अगर आप अपने notes में वो डायग्राम बनाकर रखेंगे तो बिल्कुल एग्जाम टाइम पे भी आपको वो डायग्राम जो है माइंड में रहेगी, जो आप notes में रीड करके जाएंगे। फाइन। तो ये तो देखिए था कि आपको notes किस तरह से बनाने चाहिए। अगर स्टिल आपको इसमें कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो अच्छे से अपने notes बनाइए, एग्जाम्स की अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। और channel की playlist में आपको इसके रिगार्डिंग जो notes हैं, स्टडी मटेरियल है वो भी मिल जाएगा, लेक्चर्स मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर question papers मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और कुछ क्वेश्चंस के डायरेक्ट आंसर्स भी अपलोड किए जा चुके हैं। तो channel की playlist ज़रूर चेक कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। See you friends in the next video, till then keep watching.